बातचीत बंद करें। तो Simple Interest के बेसिक पढ़ने के साथ हम लोग पिछली क्लास में क्वेश्चन स्टार्ट किए थे। इसमें एक इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन हुआ था। आज ट्राई करते हैं कि आगे क्वेश्चन किए जाएं और इनके साथ साथ फिर आगे आप सीख जाएंगे किस पैटर्न से क्वेश्चन अप्रोच कर रहे हैं। दूसरा सवाल आपसे कहा किसी राशि का शीट आपको भेजी गई थी टेलीग्राम चैनल पर, तो मोस्ट प्रॉब्ली आपने अटेम्प्ट की होगी। जिस तरीके से आपने अटेम्प्ट की तो कुछ क्वेश्चन तो सीधे सीधे होने वाले होंगे, है ना, तो वो मैं ड्रॉप भी करूंगा और जहां मुझे लगेगा कि हो सकता है आपने ये चीज़ ना यहाँ तक आप ना पहुंचे हो तो उन चीज़ों में बात भी की जाएगी, ठीक है। तो देखिए दूसरा सवाल कह रहा किसी राशि को और इन 50 या जो भी क्वेश्चंस हैं इनको सॉल्व करना टारगेट नहीं है, समझ रहे हैं कि सॉल्व करना टारगेट तो पूरी एक्सरसाइज आगे पड़ी हुई है, खूब सॉल्व करेंगे। ये एक, एक अलग तरीके से एक पैटर्न के एक एक्सरसाइज के रूप में आप ये सीखेंगे कि ऐसे क्वेश्चंस किए जाने चाहिए। हम इसमें ये काम भी कर सकते हैं, ये काम भी, तो क्योंकि हर पूरी एक्सरसाइज जब अगले डिस, आगे डिस्कस करेंगे तो वहाँ पर हर क्वेश्चन के साथ उस तरह से बात नहीं हो पाएगी कि आप इतने ज़्यादा, तो वहाँ तो ये होगा कि भाई अब आपने पैटर्न सीख लिया है, अब बेस्ट अप्रोच पे काम कर लेते हैं। लेकिन जब तक आप इस एक्सरसाइज में हैं, इसमें बेसिक में, तब तक आप, आप काम ये कि एक एक क्वेश्चन को आराम से देखना, इसको मैं वर्बली कैसे सोच सकता था, इसमें मैं और कैसे टाइम बचा सकता था, ये पैटर्न लेके चलना, फिर वो अप्रोच डेवलप हो जाएगी, फिर आप क्वेश्चन करने लगेंगे, ठीक है। तो दूसरा क्वेश्चन है, कह रहा है एक राशि है टू एंड हाफ ईयर में सेवन परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट दर से ब्याज की राशि वन जीरो फाइव जीरो, ठीक है। तो किस राशि पर, मतलब प्रिंसिपल पूछा है। एक बात तो ये आती कि भाई एक काम से एसआई दे रखा है, तो जैसा हमने एसआई का फॉर्मूला पढ़ा, एसआई बराबर P T R upon hundred, अगर हम उस तरीके से जाएं तो एसआई की जो वैल्यू है वो आपकी वन जीरो फाइव जीरो है। प्रिंसिपल हमसे पूछा गया है और रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें दिया है सेवन परसेंट और टाइम हमारा है टू एंड हाफ ईयर और अपॉन हंड्रेड, जैसा कि पैटर्न क्लियर पहले से सॉल्व करें आप पी के लिए सिक्स थाउजेंड। एक तो ये तरीका जाता है। इस क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहतर तरीका ये जाता है कि हम यहाँ थोड़ा ध्यान दें और प्रिंसिपल को सिंपली जैसे हम एसआई में हैं तो हंड्रेड मानने में कोई खास दिक्कत आएगी नहीं, सीआई में जब पहुंचेंगे तो प्रिंसिपल एज्यूम करने का भी कंसेप्ट होगा क्योंकि वहाँ कैलकुलेशन बढ़ जाती है, क्योंकि वहाँ सक्सेसिव प्रोसेस होता है, ठीक। लेकिन जब तक हम एसआई में हैं तब तक हमारा कैलकुलेशन ऑफ द इंटरेस्ट हमेशा उसी प्रिंसिपल पर हो रहा होगा। तो अगर उसी प्रिंसिपल पर कैलकुलेशन का मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट रेट का कैलकुलेशन हो रहा होगा तो हमें ज़्यादा चिंता नहीं है। तो हम यहाँ पर देखा तो हमने कहा कि भाई ठीक है, ऐसा है कि यहाँ पर सेवन परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट है और टू एंड हाफ ईयर का टाइम है।
तो हमने प्रिंसिपल को हंड्रेड इसीलिए माना ही था कि हमारी समस्या ये वाली कि हम सॉल्व हो जाए। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें तो एक साल में सेवन इंटरेस्ट, दो साल में फोर्टीन और आधा साल और थ्री पॉइंट फाइव, एकदम बिल्कुल सिस्टम बिल्कुल बेसिक। जैसे हम अपना अगर सामान्यता को जोड़ना हो तो मैथमेटिकली बात नहीं करते, फिर हम ऐसे करते हैं सात सात जुड़ के चौदह हो गए और साढ़े तीन और, ऐसे बिल्कुल उसी तरह से। तो सेवन सेवन फोर्टीन और फिर थ्री पॉइंट फाइव और, क्योंकि आधे वर्ष में जो इंटरेस्ट मिलेगा वो थ्री पॉइंट फाइव मिलेगा, तो आप कह पाएंगे this will be seventeen point five और सेवनटीन पॉइंट फाइव अपने आप में क्या होगा, एस आई। अब हम क्वेश्चन से कहेंगे भाई एस आई हमारे अकॉर्डिंग ये आ रहा है और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग वन जीरो फाइव जीरो दिया गया है, तो हम ये निकाल सकते हैं। तो हम सो सिंपली करेंगे, जो पूछा जाए ऊपर बताया जाए नीचे, सेवनटीन पॉइंट फाइव और into one zero five zero into value six thousand. तो इस तरीके का प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा एक काम और किया जा सकता है कि भाई हमारा पूरा जो टाइम है वो ढाई साल है, अगर हमें एक साल का इंटरेस्ट पता चल जाए तो थोड़ा ज़्यादा आसान हो, है कि नहीं। अगर वन ईयर का इंटरेस्ट पता जाए तो ठीक रहेगा। फिलहाल टाइम फ्रैक्शन में इसलिए थोड़ी दिक्कत महसूस हो सकती है, बट अगर ये विदाउट फ्रैक्शन होता तो और आसान होता। मैंने कहा ये अगर हम वन ईयर के इंटरेस्ट को टारगेट करें कि वन ईयर का इंटरेस्ट जो होगा वो one zero five zero upon five by two, क्योंकि ढाई साल है, ढाई साल डिवाइड कर दो, ठीक है। तो आप डिवाइड करेंगे तो फाइव टू या टेन, फाइव वन जीरो और मल्टीप्लाई तो फोर हंड्रेड ट्वेंटी। इसका एक साल का इंटरेस्ट फोर ट्वेंटी, मतलब ये सेकंड मेथड है। अगला मेथड, ऐसा नहीं कि इसमें हम ये अभी टारगेट कर रहे हैं कि कौन सा अच्छा है, किसी क्वेश्चन में ये वाला अच्छा होगा, किसी में वो अच्छा होगा, ये तो क्वेश्चन टू क्वेश्चन डिजिट के अकॉर्डिंग डिपेंड करेगा। लेकिन अभी ये सब ठीक है, हम सब सीख सब कुछ रहे हैं। तो हमने कहा वन ईयर के अगर इंटरेस्ट से बात की जाए तो भैया ढाई साल का समय था, डिवाइड कर दो। तो जब आप टू एंड हाफ ईयर का जो टोटल टाइम था उससे आप डिवाइड करोगे तो वन ईयर का इंटरेस्ट निकल आएगा। तो हमने सॉल्व किया तो हमें पता चला कि जो वन ईयर का इंटरेस्ट है वो आपका फोर ट्वेंटी है। ये बात क्लियर है कि ये जो है प्रिंसिपल का सेवन परसेंट होगा, क्योंकि एक साल का, क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो सेवन परसेंट है, क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो आपका सिंपली सेवन परसेंट है। तो ये तो नहीं कह सकते कि वन ईयर में इंटरेस्ट सेवन परसेंट से ज्यादा मिलेगा। इसका मतलब आप सिंपली कह पाएंगे कि ये सेवन परसेंट का काम कर रहा है और हमें प्रिंसिपल टारगेट करना जो अपने आप में हंड्रेड परसेंट होगी। प्रिंसिपल पर इंटरेस्ट कैलकुलेट होता है, प्रिंसिपल एसआई का बेस होता है, Simple Interest का बेस प्रिंसिपल होता है। जब हम जब हम रेट ऑफ इंटरेस्ट देखते हैं कि टेन परसेंट दे रखा है तो उस टेन परसेंट को अप्लाई किस पर करते हैं, प्रिंसिपल पर ही तो करते हैं। तो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट एसआई में है, जो रेट ऑफ इंटरेस्ट एसआई में है वो इसका बेस प्रिंसिपल ही होता है, मूलधन होता है। तो हमने कहा ठीक है, अगर यहाँ पर सिंपली देखा जाए तो आपने देखा कि प्रिंसिपल आपका सेवन परसेंट है, seven percent equal to four twenty.
तो हंड्रेड परसेंट बराबर सिक्स थाउजेंड। बात समझ में आई? तो कुल मिला के आपको ये समझ में आ गया कि आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट हंड्रेड परसेंट के अकॉर्डिंग आपको प्रिंसिपल सेवन परसेंट बराबर फोर ट्वेंटी ये हो गया। तो ऐसे भी किया जाता है, ऐसे भी किया जाता है, और ये तो मान लो बेसिक फंडामेंटल था ही था। नहीं आई बात समझ में, नोट कर लीजिए। ठीक है, कोई दिक्कत? यहाँ पर इस बात से कंफ्यूज मत होइएगा कि एस आई बराबर आर टी का नियम हमने लगाया था, है ना, तो वहां पर प्रिंसिपल को हंड्रेड माना था, तो एस आई बराबर आर टी तो है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट सेवन और टाइम आपका वन ईयर, तो सेवन बराबर फोर ट्वेंटी, तो वही बात है, प्रिंसिपल आपने हंड्रेड मान के चले, ठीक है, लेकिन वहाँ रिप्रेजेंटेशन अलग तरीके से, अब उस तरह की बात डायरेक्ट यूज होगी तो वहाँ बताएंगे, नोट कर लिया होगा। चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन करा कितने समय में फोर परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट दर से फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपए के एक ऋण को थ्री सिक्सटी रुपए साधारण ब्याज के रूप में प्राप्त हो। तो अगर आप देखें तो पिछले इससे पहले क्वेश्चन में ऐसा ही पूछा था, पिछले सवाल में प्रिंसिपल पूछ लिया और इस क्वेश्चन में टाइम पूछ लिया, ठीक। तो ये तीन सवाल आपको दिखाते हैं कि मतलब, अ, तीन चीजें देकर भाई S I equals to P R T upon hundred होता है, टोटल चार टर्म है, प्रिंसिपल, रेट ऑफ इंटरेस्ट और टाइम और एस आई, इन चार में से कोई एक गायब हो सकता है, जो गायब होगा वो टारगेट होगा, ठीक।
तो क्वेश्चन नेक्स्ट में देख रहे हैं कितने समय में इस बार टाइम पूछा है। तो पहला रास्ता तो वही है कि आपको एस I three sixty दे रखा है, जैसा कि हम पहले से जानते हैं कि S I equals to P T R upon hundred, तो एस आई जो है आपका थ्री सिक्सटी हो गया, प्रिंसिपल आपका फोर्टी फाइव हंड्रेड हो गया, रेट ऑफ इंटरेस्ट फोर परसेंट हो गया, और टाइम मतलब पता नहीं है अपॉन हंड्रेड। तो सॉल्व करें, टाइम कितना आया, टू इयर्स, आपने सॉल्व कर लिया। एक रास्ता तो ये बनता है। दूसरा अगर आप जाएं तो पिछले चीजों में, पिछले क्वेश्चन में हमने देखा है कि हम इससे डिफर इस तरह से कर सकते हैं कि अगर हम ईयरली रेट ऑफ इंटरेस्ट को थोड़ा टारगेट कर लें, अगर हम ईयरली रेट ऑफ इंटरेस्ट को थोड़ा टारगेट कर लें तो उसके अकॉर्डिंग जो रिजल्ट आता है उसके साथ हम जा सकते हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि हमारा जो प्रिंसिपल है वो सिंपली फोर्टी फाइव हंड्रेड है, जो प्रिंसिपल है वो सिंपली फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपये। अगर प्रिंसिपल हमारा सिंपली फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपये है तो उसमें अगर हम रेट ऑफ इंटरेस्ट फोर परसेंट के अकॉर्डिंग जाएंगे तो हमें वन एट्टी रुपये पर ईयर मिलेगा। नहीं भाई, फोर्टी फाइव हंड्रेड का one percent forty five, four percent four, one eighty, तो मतलब हमें अगर हम प्रिंसिपल सिंपल, अ, देखें तो एक साल में जो हमें इंटरेस्ट मिलने वाला है, जो वन ईयर का हमें इंटरेस्ट मिलने वाला है, वो आपका वन एट्टी रुपये मिलेगा। इस बात से किसी को कोई डाउट है? जैसे हमको इस बात से किसी को कोई डाउट नहीं तो हम इसको थोड़ा और आगे कंटिन्यू करते हैं। तो नाउ अगर हम इस पर थोड़ा ध्यान दें तो हमारे पास टोटल इंटरेस्ट कितना है, थ्री सिक्सटी। अब आप ये कह रहे हो कि वन एट्टी रुपये पर ईयर मिल रहा है, तो हम सिंपली कहेंगे three sixty upon one eighty, that is time हमें जो चाहिए था वो सिंपली हमारे पास कितना आ गया, टू इयर्स। तो जो टाइम है ऑटोमेटिकली आपका टू इयर्स आ गया। तो इन दो तरीके से आप जा सकते हैं। ठीक, हो गया, आगे फटाफट कंटिन्यू करते हैं, कुछ और बातें साथ धीरे धीरे। अगला क्वेश्चन, साढ़े ब्याज की किस वार्षिक दर से, अब रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछ लिया, थर्टी सिक्स हंड्रेड रुपये तीन वर्षों में अड़तालीस रुपये हो जाएगा।
अब मैं समझ रहा हूं कि थोड़ी बातें आप इन तीन सवालों के साथ ये तो सीख ही चुके हैं कि सीधे S I equals to P R T upon hundred लगाने के अलावा भी हम कुछ सोच सकते हैं, ठीक है। तो देखिएगा आप यहाँ पर S I P R T upon hundred नहीं लिखेंगे, तो हम यहाँ सिंपली देखें जाए थोड़ा ध्यान से, तो हम ये जानते हैं कि रेट ऑफ इंटरेस्ट का जो बेस होता है वो प्रिंसिपल होता है। जब भी हमको रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना हो और हमको इंटरेस्ट पता हो प्रिंसिपल पता हो, तो हम interest upon principal into hundred कर सकते हैं। जैसे प्रॉफिट परसेंट निकालते समय हम profit upon CP into hundred करते हैं, उसी तरह interest upon principal into hundred करें तो रेट ऑफ इंटरेस्ट निकलेगा। और अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट पता है तो अप्लाई करना, तो प्रिंसिपल पर ही अप्लाई भी करेंगे, तो दोनों काम उसी के डायरेक्ट मतलब आसपास ही घूम रहे होते हैं, ठीक। अब यहाँ पर हम कंटिन्यू करें तो हमारे पास सिचुएशन ये है कि जो प्रिंसिपल है हमारा वो हमारा थर्टी सिक्स हंड्रेड है। जो प्रिंसिपल हमारा है वो कितना है, थर्टी सिक्स हंड्रेड रुपये, और प्रिंसिपल हमारा थर्टी सिक्स हंड्रेड रुपये है, और उसने बताया कि अमाउंट जो है वो आपका फोर्टी एट हंड्रेड रुपये। तो ये तो बात क्लियर है कि यहां से यहां तक जो बढ़ा हुआ है पार्ट वो एस आई है और वो आपका ट्वेल्व हंड्रेड है। जो एस आई है वो सिंपली कितना है, ट्वेल्व हंड्रेड है कि भैया थर्टी सिक्स हंड्रेड प्रिंसिपल था और वो आपका फोर्टी एट हंड्रेड हो गया है, तो जो बढ़ा हुआ पार्ट है दैट इज इंटरेस्ट, वो इंटरेस्ट है। तो एक रास्ता तो आपका अभी भी खुला हुआ है कि एस आई बराबर P R T upon hundred से चले जाएं, ठीक है, और हम पीछे क्वेश्चन में जा भी चुके हैं, नहीं बट इसमें क्यों ही जाए, तो हम एक बात समझें कि ये जो इंटरेस्ट है वो आपका थ्री इयर्स का है, इसका मतलब वन ईयर का जो इंटरेस्ट होगा वो आपका फोर हंड्रेड होगा। ये जो इंटरेस्ट है वो कितने साल का है, तीन साल का, तो वन ईयर का इंटरेस्ट फोर हंड्रेड होगा। वन, वन ईयर पे क्यों जाते हैं, वन ईयर पे इसलिए जाते हैं भाई रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना है, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट एक साल का ही तो होगा, फिर दूसरे साल में तो फिर तो उतना ही मिला होगा। तो रेट जैसे मैं कह दूं मुझे सौ सौ करके तीन, तीन बार मिला, तो मैं कहूंगा hundred upon one thousand two hundred, अगर प्रिंसिपल वन थाउजेंड था वन थाउजेंड टू हंड्रेड तो रेट ऑफ इंटरेस्ट निकलेगा। अगर मैं टू हंड्रेड कर दूंगा तो दो साल का निकलेगा, बाद में दो से डिवाइड करना पड़ेगा। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट ईयरली होता है, तो इसलिए इंटरेस्ट को भी ईयरली पे ले जाना पड़ेगा। तो ये जो आपका इंटरेस्ट था वो तीन साल का था, तो वन ईयर में पहुंच गए। और एक बात और इंपॉर्टेंट, इस काम को करने के लिए आपको लिखने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, आपको दिखेगा कि भाई थर्टी सिक्स से फोर्टी एट हंड्रेड हो रहा है। अगर ऐसी डिजिट है कि क्वेश्चन एग्जामिनर चाहता है कि आप इजीली करें, जैसा कि अब नहीं होता, थोड़ा टफ डिजिट्स ही आती, ठीक ठीक कैलकुलेशन होती है, है ना, लेकिन सिस्टम पकड़ सकते हैं। तो हमने कहा कि अगर हम थ्री से डिवाइड करते हैं तो हमें पता चला हम ईयरली रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाल सकते हैं। जैसे हमको पता चला कि ईयरली रेट ऑफ इंटरेस्ट हम निकाल सकते हैं, निकाल लिया हमने। अब अगर हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट की टारगेट था कि रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाला जाए, तो मैं सिंपली एक काम कर सकता था कि हमें, हमें जो इंटरेस्ट मिल रहा है वो आपका फोर हंड्रेड मिल रहा है, जो इंटरेस्ट कितना मिल रहा है फोर हंड्रेड मिल रहा है, और प्रिंसिपल वैल्यू कितनी थी थर्टी सिक्स हंड्रेड, यही तो बेस होगा, और इंटू हंड्रेड।
Eleven whole one by nine percent. बात समझ में? हंड्रेड बाई नाइन बनेगा, eleven whole one by nine percent आ जाएगा आपका आंसर नंबर ए। ठीक, नोट कर लीजिए। चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन। कह रहा किस राशि पर पांच प्रतिशत वार्षिक साढ़े ब्याज की दर से तीन वर्षों का मिश्रधन इतना हो जाएगा। अभी जरा अमाउंट दिया, फिर थोड़ा डायरेक्टली चलते हैं कि भाई प्रिंसिपल जो है, अब हम फॉर्मूले से नहीं जा रहे, हम आपको दो तीन सवाल हम सिखा चुके हैं कि फॉर्मूले से जाने से कोई फायदा नहीं है, ठीक है। बाकी आपको जाना हो तो ये अमाउंट का फॉर्मूला आपको बताया गया था। प्रिंसिपल को हम हंड्रेड लेट कर लेते हैं, ठीक। हंड्रेड लेट करने में कोई दिक्कत नहीं, हंड्रेड लेट करिए। अगर अगर आपको लगता है कि कुछ और भी सोचना चाहिए तो प्रिंसिपल पर जो आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो फाइव परसेंट है और फाइव परसेंट की फ्रैक्शन वन बाई ट्वेंटी होती है, तो आप ट्वेंटी भी एज्यूम कर सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं उसमें। तो आपने प्रिंसिपल को मान लो सिंपली हंड्रेड माना और आपने कहा कि जो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट था वो आपका फाइव परसेंट है और ये कार्यक्रम तीन साल तक रहा, तो अगर हंड्रेड पर फाइव परसेंट के अकॉर्डिंग देखा जाए तो हंड्रेड का फाइव परसेंट फाइव, हंड्रेड का फाइव परसेंट फाइव और टाइम कितना थ्री ईयर, तो टोटल इंटरेस्ट फिफ्टीन, तो जो आपका अमाउंट हो जाएगा वो आपका वन हंड्रेड फिफ्टीन हो जाएगा, है कि नहीं। क्वेश्चन आपको अमाउंट ही तो दे रहा है कि जो मिश्रधन आपको दे रहा है वो क्वेश्चन ने आपको दिया टू फोर वन फाइव रुपीज, जो आपका अमाउंट आपको दे रखा है वो टू फोर वन फाइव रुपए दे रखा है। उसने कहा बताओ कि उस हंड्रेड से वन हंड्रेड फिफ्टीन हो गया, ये टू फोर वन फाइव हो गया। अब आपसे पूछा गया व्हाट इज द प्रिंसिपल, किस राशि, द प्रिंसिपल इज, तो द प्रिंसिपल इज मतलब हंड्रेड पूछ रहा है। और बेसिकली हम शुरू से काम करते हैं, जो पूछा जाए ऊपर बताया जाए नीचे, इंटू वैल्यू two four one five twenty one answer. अब इसमें कहीं दिक्कत आ रही है तो बताइए। ये बिल्कुल मतलब नहीं होता कि कठिन है कि सरल है, जरूरी ये होता है कि हम जो जो क्वेश्चन हमारे सामने है वो हमको समझ आ रहा है, तो जब वो समझ में आ रहा है तो धीरे धीरे क्वेश्चन जुड़ते जाएंगे आगे।
चलो बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स, कोई राशि कितने वर्ष में पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से तीन गुनी हो जाएगी? अब समझना है ध्यान से। एक तो रास्ता ये बनता है कुछ बिना सोचे समझे प्रिंसिपल को पी माना और हो जाएगी तो ये आपका प्रिंसिपल है, आपने एक्स भी मान सकते हैं, और जो अमाउंट है उसको आपने सिंपली कहा थ्री पी। तो क्वेश्चन ने कहा है कि जो मूलधन है वो तीन गुना हो जाएगा, तो हमने कहा पी और थ्री पी। अगर ऐसा कह रहा है तो इसका मतलब जो टाइम मिलेगा टू इयर्स मिलेगा, सॉरी जो इंटरेस्ट मिलेगा वो आपका टू पी मिलेगा। जैसा कि हमने पहले पढ़ रखा है S I equals to P R T upon hundred, ठीक। एस आई कितना टू पी और प्रिंसिपल कितना खुद में पी, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना फाइव और टाइम पूछा गया अपॉन हंड्रेड। बोलो सही है कि नहीं? पी से पी क्या हुआ एलिमेंट, टी बराबर फोर्टी ईयर्स। नहीं आया कोई समस्या? अगर हम चाहते तो इस तरह फॉर्मुलेट ना करके थोड़ा सा अलग से भी सोच सकते हैं, और हमारे लिए बड़ा इजी भी है कि अगर हम प्रिंसिपल को, एक रास्ता हमने आपको बताया था कि अगर हम प्रिंसिपल को हंड्रेड माने तो हम ये पाते हैं कि एस आई जो होता है वो आर टी के बराबर होता है, याद है? फिर इसमें जरूरत के अकॉर्डिंग काम होगा। तो प्रिंसिपल को आपने हंड्रेड माना तो इसका मतलब जो अमाउंट हुआ वो थ्री हंड्रेड हुआ। तो प्रिंसिपल को अगर आपने हंड्रेड लेट किया तो फिर अमाउंट थ्री हंड्रेड हुआ, क्योंकि तीन गुना पहले ही बोला है। तो ऐसी कंडीशन में अगर ये बोला गया तो आप इस कंडीशन में एसआई की वैल्यू कितनी हो जाएगी टू हंड्रेड बराबर आर कितना है फाइव और टी पूछा है फोर्टी ईयर्स, नहीं आया, इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो ये तो वो बातें हैं जो एसआई टॉपिक सिखाता है। कुछ और बातें हैं जो मुझे ज्यादा ठीक लगती हैं कि उसमें हमें कुछ टॉपिक वॉपिक की जरूरत नहीं, वो ये है कि हम अंडरस्टैंडिंग ऑलरेडी कर चुके हैं, थोड़ी बहुत परसेंटेज आप पढ़ ही चुके हैं, प्रॉफिट एंड लॉस के साथ आप काम कर चुके हैं, एलिगेशन रेशियो, मतलब मैथमेटिकली, मतलब मैथमेटिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से अर्थमेटिक में ठीक ठीक टॉपिक हम यहाँ तक आते आते ठीक ठीक पढ़ लेते हैं। तो इसका मतलब हम थोड़ा और भी सोच सकते हैं, जिन्होंने नहीं भी पढ़ा तो थोड़ा ध्यान दीजिए, हम एक काम और भी कर सकते हैं बिल्कुल अपने तरीके से। प्रिंसिपल हमने हंड्रेड माना, बात समझ में आती, अमाउंट हमारा थ्री हंड्रेड हो गया, इसमें भी कोई समस्या नहीं।
ठीक है, अगर हमने ऐसा किया तो मैं ये तो कह ही सकता हूं ना कि अगर पांच जो एसआई मिल रहा है वो कितना मिला है, दो सौ, और हम ये जानते हैं कि रेट ऑफ इंटरेस्ट फाइव परसेंट है, तो जो वन ईयर का एसआई होगा फाइव होगा। मतलब बिल्कुल वही बात है, लेकिन रिप्रेजेंटेशन का मेथड थोड़ा चेंज हो रहा है। यही रिप्रेजेंटेशन के मेथड चेंज करने से आपको, आप खुद देखेंगे कि आपकी स्पीड बढ़ेगी। ठीक, तो हमने देखा कि अरे हंड्रेड है, एक साल में पांच मिल रहा है, अच्छा तुम कह रहे हो तीन सौ हो जाएगा, इसका मतलब दो सौ इंटरेस्ट मिलेगा। तो मतलब आप ये कह रहे हो कि हंड्रेड है हमारा थ्री हंड्रेड हो जाएगा तो दो सौ इंटरेस्ट मिलेगा, और एक साल में कह रहे हो पांच मिलेगा तो दो सौ मिलने में कितना समय लगेगा, डिवाइड कर देंगे। भाई हमसे कोई कहेगा एक साल में पांच रुपए इंटरेस्ट देंगे और तुम्हें दो सौ रुपए इंटरेस्ट कमाना है, तो मैं सिंपली कहूंगा भाई डिवाइड कर दो। तो अगर हमें टाइम चाहिए तो मैं कुछ भी फॉर्मुलेशन ना ये याद ना ये याद कुछ नहीं याद, सिंपली करूंगा कि दो सौ मिलेगा पांच के हिसाब से फोर्टी इयर्स। आई बात समझ में, नोट कर लें, हो गया है, आगे कंटिन्यू करते हैं। Next question, same type question, गुने वाले सवाल। कह रहा कोई राशि साढ़े पांच की दर से चार वर्षों में तीन गुनी हो जाती है, वह कितने वर्षों में समान दर से सात गुनी हो जाएगी। तो अगर आप पीछे वाले सवाल को समझ गए तो मुझसे ऊपर इसमें बात करते थोड़ा। प्रिंसिपल आपका हंड्रेड मान लिया जाए। एक बात शायद मैंने लिखाई नहीं लेकिन आपको समझ में आ गई होगी, और नहीं मैं बोल रहा हूं कि एसआई की खास बात होती है कि अगर मैं प्रिंसिपल और रेट ऑफ इंटरेस्ट को ना बदलूं ना प्रिंसिपल बदला जाए ना रेट ऑफ इंटरेस्ट बदला जाए, तो समान समय में समान ब्याज मिलता है। एक साल में अगर पाँच मिलेगा तो अगले साल में भी पाँच ही मिलेगा, जबकि सीआई में ऐसा नहीं होगा। वो आपको बात वहां समझ में आती कि हर वर्ष उतना ही इंटरेस्ट मिलेगा। तो इसी तरह से अगर मान लीजिए कोई भी प्रिंसिपल है और मैं कह दूं पांच साल में सौ रुपए इंटरेस्ट मिला है, तो अगले पांच साल में भी सौ ही मिलेगा ऑटोमेटिक। हो सकता है पांच साल में पच्चीस पच्चीस करके मिला हो तो एक सौ पच्चीस मिल जाए, या बीस बीस करके मिला हो, तो इसका मतलब आगे पांच साल भी वही सिस्टम चलेगा, बशर्ते कंडीशन सिर्फ इतनी है कि प्रिंसिपल और रेट ऑफ इंटरेस्ट में कोई चेंज ना किया जाए। ये बात लिखाने वाली नहीं, अगर इस ये बात आपको समझ नहीं आ रही तो आप बेझिझक हाथ उठा सकते हैं कि अगर मैं कह दूं कि एक समय तीन साल में पांच सौ रुपए इंटरेस्ट मिला तो अगले तीन साल में ऑटोमेटिकली पांच सौ मिलेगा, बस प्रिंसिपल और रेट ऑफ इंटरेस्ट को बदला ना जाए। बदल लिया गया तो एक अलग बात। बताइए, इस बात से एग्री है? वापस आते तो आपसे कह रहा है प्रिंसिपल आपका हंड्रेड है और प्रिंसिपल अगर आपका हंड्रेड है, चार वर्षों में तीन गुनी हो जाती है। मतलब मैं ये कह रहा हूं कि आपने चार वर्ष का समय लिया और आपने जो अमाउंट पाया वो आपका हो गया थ्री हंड्रेड। ध्यान समझना। तो एक काम तो ये था कि भाई यहां से हम दो सौ रुपए इंटरेस्ट, फिर आपने कहा कि चार साल का समय, तो यहां से चार से डिवाइड एस आई बराबर आर टी के नियम से या जैसे भी आप सोच लें, तो ये आपका आ गया आर, तो आर कितना आ गया फिफ्टी परसेंट। अब आप ये चाहते हो कि जो न्यू अमाउंट हो जाए वो सात सौ हो जाए, तो आपको इंटरेस्ट कितना चाहिए सिक्स हंड्रेड। अच्छा, रेट ऑफ इंटरेस्ट पहले आ चुकी है तो फिफ्टी से डिवाइड, तो आपने डिवाइड किया तो आपको पता चला ट्वेल्व ईयर। आई बात समझ में नहीं आई? मतलब यहां से रेट निकला, फिर यहाँ रेट पता था पीछे वाला, उसी रेट ऑफ इंटरेस्ट से उसी दर से कितने वर्षों में टाइम आ गया ट्वेल्व ईयर। समझ में आया सबको? किसी को ना आया तो बताओ। सिंपली पर ये पीछे वाले सवाल के दो क्वेश्चन, पीछे वाला क्वेश्चन जो अभी पढ़ा आपने उसके दो क्वेश्चन, एक ये तो रेट निकला, अब रेट पता है तो टाइम निकालो, दो क्वेश्चन थे एक साथ बना दिए। लेकिन अब इस, इस क्वेश्चन को थोड़ा ऐसे सोचते तो शायद मेरे लिए ज्यादा आसान होता कि प्रिंसिपल आप सौ मानो, दो सौ मानो, दो मानो, एक्स मानो, आपकी मर्जी। प्रिंसिपल मान लो हमने हंड्रेड ही मान रखा। ये स्थिति ये है कि जो, जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट है पता नहीं, लेकिन फोर ईयर का टेन्योर लग रहा है और चार साल के समय अंतराल में वो छह तीन सौ हो रहा है। अगर आप ये कह रहे हो कि चार साल के समय अंतराल में तीन सौ हो रहा है, मतलब आपको दो सौ इंटरेस्ट मिल रहा है, इस बात में कोई प्रॉब्लम नहीं। जो एस आई आपको मिल रहा है, जो एस आई आपको सिंपली मिल रहा है वो दो सौ रुपये मिल रहा है अगर आप प्रिंसिपल को हंड्रेड मान लेते हो तो। अगर आप प्रिंसिपल को हंड्रेड मान लेते हो तो आप ये पाते हो कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो आपको टू हंड्रेड मिल रहा है। कितने समय में? चार साल। किसी को दिक्कत? अगर कोई समस्या नहीं तो थोड़ा और देखिए। अब आप ये चाहते हो कि जो न्यू अमाउंट है वो 700 होना चाहिए। The new amount must be 700। New amount जो है वो आपका 700 होना चाहिए। अगर आपका नया अमाउंट 700 है, अगर आपका नया अमाउंट 700 है तो आप ये समझ रहे होंगे कि इसका मतलब इंटरेस्ट जो है 600 मिला है। अब हमने अभी आपको दो मिनट पहले बताया कि समान समय में समान ब्याज मिलता है। तो अगर थोड़ा मैं यहां समझाता हूं, आप वहीं कॉपी करिएगा, मतलब नोट करिएगा कि अगर मैं ये कह दूं कि ये समय लगा चार साल का और इंटरेस्ट मिला 200, तो अगले चार साल में ही जो है 200 और मिलेगा और अगले ही चार साल में 200 और मिलेगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालने की आवश्यकता क्या है? तो अगर आपको 600 का इंटरेस्ट चाहिए तो आप कहेंगे भैया बारह साल लगेंगे, नहीं आई बात समझ। तो आप कहेंगे सिंपली यहां पर कि जो मिलने वाला इंटरेस्ट है वो 200 से 600 हो गया, तीन, तीन गुना, तो जो लगने वाला टाइम है वो भी तीन गुना, तो सो यहाँ जो टाइम आएगा वो आपका ट्वेल्व ईयर आ जाएगा। आई बात समझ में नहीं आई? और अगर आपने ये समझा तो आपको कुछ भी नहीं लिखना, आप कहेंगे एक से तीन मतलब दो इंटरेस्ट, एक से सात मतलब छह इंटरेस्ट, तो इंटरेस्ट तीन गुना, समय चार गुना, समय भी तीन गुना। इंटरेस्ट पहले दो यूनिट था, समय चार साल था, अब इंटरेस्ट छह यूनिट हो गया, तो इंटरेस्ट जो था वो दो से आप कितना चाहते हो, तीन गुना, थ्री टाइम्स, तो जो टाइम फोर ईयर था वो भी तीन, तीन गुना लगेगा, तीन बार बारह वर्ष। नहीं आया, हो गया।
बढ़ते हैं आगे, हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या किसी राशि को निश्चित समय के लिए कर्ज पर दिया जाता है, प्रथम तीन वर्षों के लिए वार्षिक दर पाँच प्रतिशत, अगले चार वर्षों के लिए वार्षिक दर छह प्रतिशत और अगले दो वर्षों के लिए वार्षिक दर तीन प्रतिशत, कुल नौ वर्षों का एसआई दिया गया हो तो वह राशि है। बड़ी सरल बात है, अगर आप इस बीच से पहले के सेवन क्वेश्चन जो हमने अभी तक सिखाए उनमें आप हर बात को अच्छे समझते हैं तो आपको इस तरह क्वेश्चन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बड़ी सिंपल सी बात, प्रिंसिपल कोई निश्चित है तो हमने उसको हंड्रेड मानने में क्या बुराई है, हमने लेट कर लिया कि जो प्रिंसिपल है वो हंड्रेड है। अच्छा, हंड्रेड के साथ फायदा ये कि आसानी से रेट ऑफ इंटरेस्ट कैलकुलेट हो जाएगा, नहीं तो हम फ्रैक्शन किसकी किसकी सोचेंगे, ठीक। तो एसआई में कोई दिक्कत नहीं समस्या आएगी, आराम से कर सकते हैं। तो प्रथम तीन वर्ष, तो उसने कहा कि तीन वर्ष जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो फाइव परसेंट है, ये पहले तीन वर्ष की व्यवस्था है। तो यहाँ जो आपको एसआई जनरेट होगा वो आपका फिफ्टीन जनरेट होगा यूनिट, फिफ्टीन यूनिट। इसी तरह से जो उसके बाद अगले चार वर्ष है उसका जो इंटरेस्ट रेट है वो आपका six percent, that is twenty four. इसके बाद जो उसके आगे का रेट ऑफ इंटरेस्ट है दो वर्षों का, वो rate of interest three percent, that is, तो ये आपका तीन और ये सेवन और ये नाइन, टोटल नाइन ईयर हो गए अलग अलग। तो आप ये देख रहे हैं कि पहले थ्री ईयर का इंटरेस्ट ये लिखा हुआ है, अगले फोर ईयर का इंटरेस्ट ये लिखा हुआ है और अगले टू ईयर का इंटरेस्ट ये लिखा हुआ है। अगर ये आपको अलग अलग इंटरेस्ट लिखा हुआ है तो कुल नौ वर्षों जो टोटल आपका इंटरेस्ट मिला वो कितना मिला, फोर्टी फाइव। जो टोटल इंटरेस्ट आपको फोर्टी फाइव मिला एज पर क्वेश्चन, ये टोटल इंटरेस्ट जो फोर्टी फाइव है ये आपको थर्टीन हंड्रेड फिफ्टी रुपए दे रखा है। क्लियर? आप सिर्फ व्हाट इज द प्रिंसिपल, तो प्रिंसिपल हमने हंड्रेड यूनिट माना था, पूछा गया, बस बात खत्म हो गई। तो हम सिंपली कह सकते हैं जो पूछा जाए ऊपर बताया जाए इनटू आपका और बात।
हो गया। Question number nine, question number nine में देखिए, कोई राशि साढ़े ब्याज की दर से तीन वर्षों में ट्वेंटी एट हंड्रेड रुपए और पांच वर्षों में थ्री थाउजेंड रुपए हो जाती है। वह राशि तथा वार्षिक ब्याज की दर क्या थी? आपसे कह रहा वो प्रिंसिपल बताना है और ईयरली रेट ऑफ इंटरेस्ट बताना है। ठीक है, अगर देखें तो कोई राशि तो तीन वर्षों में अट्ठाईस सौ रुपये और पांच वर्षों में तीन हजार रुपये हो जाती, तो आपने सिंपली करना है कि आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट सारी बातें बतानी। अब इस कंडीशन पर सिंपली ध्यान दिया जाए तो मैं ये कह सकता हूँ कि प्रिंसिपल अगर आपका कुछ जो हमें पता नहीं है बट थ्री ईयर का टाइम लगा और आपका पैसा अमाउंट तक पहुंच गया, दैट इज ट्वेंटी एट हंड्रेड। फिर उसके बाद जो हमारा पैसा है पांच वर्ष का टाइम लगा, अगर वो कहता है नेक्स्ट फाइव ईयर तो हम फिर यहाँ से लेते, उसने बोला फाइव ईयर तो फ्रॉम स्टार्टिंग, जैसे मैं कहूँ दो साल में इतना हो जाएगा, तीन साल में इतना हो जाएगा, तो मतलब from starting two year and from starting three year, तो हमेशा स्टार्टिंग से होता है। ठीक, अगर कहेगा कि अगले पांच साल तो फिर हम उसके आगे लेंगे, कि यहाँ से मतलब नहीं आगे पांच, फिलहाल यहाँ वहीं से बोला तो फाइव ईयर ही हो गया। एंड द न्यू अमाउंट है जो आपका ये ए वन ए टू मान लिया जाए वो आपका थ्री थाउजेंड। ठीक, समझने का प्रयास करिएगा। जो भी बातें हमें पीछे डिस्कस की उसके ब्याह पर हम ये जानते हैं कि समान समय होने पर समान ब्याज मिलता है। ठीक, रेट ऑफ इंटरेस्ट की कैलकुलेशन हमेशा प्रिंसिपल पर होती है, रेट ऑफ इंटरेस्ट की कैलकुलेशन हमेशा प्रिंसिपल होती है। अगर एक साल एक साल में मिलने वाले ब्याज को प्रिंसिपल बेस मानकर रेट ऑफ इंटरेस्ट मतलब मल्टीप्लाई करके परसेंटेज निकाले तो रेट ऑफ इंटरेस्ट ही होगा। जैसे सौ रुपये ब्याज मिला, एक साल का समय था, प्रिंसिपल दो सौ, तो सौ बटे दो सौ इंटू हंड्रेड करेंगे तो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आएगा वो ईयरली होगा। लेकिन जो एस आई है, जो इंटरेस्ट है वो एक साल का होना चाहिए। अगर दो साल का ले, ले लेंगे तो दो साल का इंटरेस्ट आएगा, तो फिर हमें बाद में डिवाइड करना पड़ेगा, हमें तो एक साल का चाहिए होता, क्योंकि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो पर एनम माना जाता है जब तक कुछ ना कहा जाए। तो हम वापस पहुंचते हैं और हमें पता चलता है कि भाई जो हमारा प्रिंसिपल है वो आपका जो भी है पता नहीं ट्वेंटी एट हंड्रेड है, तो हमें पता है कि समान समय समान ब्याज मिलता है। तो मैंने कहा देखो यहाँ आप खड़े थे, तीन साल का समय लगा कोई दिक्कत नहीं, पांच साल का समय लगा कोई दिक्कत नहीं, मतलब यहां से यहां तक का जो टेन्योर है वो टू ईयर्स, यहाँ से यहाँ तक का जो टेन्योर है, जो टाइम ड्यूरेशन है, वो टू इयर्स है। इस बात में किसी को प्रॉब्लम? अगर इस बात में किसी को प्रॉब्लम नहीं तो ये भी तय है कि ये जो इंटरेस्ट मिला है, ये जो पैसा बढ़ा है, भाई अगर आपका मैं कहूँ कहूँ मेरा BANK में तीन हजार रुपये है, बाद में बत्तीस सौ हो गया, तो दो सौ क्या था इंटरेस्ट था, मैंने तो जमा नहीं किया कुछ। अब वो सीआई होता है वहाँ पर तो इंटरेस्ट और इंटरेस्ट मिलता है, वो एक अलग बात है, लेकिन एसआई में इंटरेस्ट और इंटरेस्ट नहीं मिलता, तो जो इंटरेस्ट मिलता है वो बेसिक प्रिंसिपल पर ही होता है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आपका पैसा अट्ठाईस सौ से तीन हजार हुआ है, तो मतलब यहाँ पर जो एसआई मिला है वो टू हंड्रेड मिला है, बोलो सही है। मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि दो साल का जो इंटरेस्ट है वो आपका टू हंड्रेड है। तो हम कह पाएँगे कि भैया ऐसा है कि वन ईयर जो इंटरेस्ट मिल रहा है, वन ईयर एसआई जो मिलेगा एवरी ईयर, वो आपका हंड्रेड होगा। ठीक है, ये हमें नहीं पता प्रिंसिपल क्या क्या नहीं, लेकिन ये पता कि दो साल में अगर दो सौ रुपये मिला तो एक साल में सौ मिलेगा, समान समय में समान ब्याज। तो आप डिवाइड कर सकते हो, दो साल में दो सौ तो एक साल में सौ, दो साल में दो सौ, चार साल में मतलब चार सौ। ठीक है, दो साल में पचास रुपए, दो साल में पचास रुपए तो चार साल में सौ रुपए, मतलब वो मल्टीपली चलेगा। तो अगर टू ईयर का आपको हंड्रेड टू हंड्रेड मिल रहा है तो इसका मतलब वन ईयर का हंड्रेड रुपीज। ये बात समझ में आ गई, क्योंकि समान समय में समान ब्याज मिलता है एसआई के केस में, प्रिंसिपल और रेट ऑफ इंटरेस्ट में कोई चेंज ना किया जाए। ये नहीं कि दो साल तक समय कुछ रेट ऑफ इंटरेस्ट कुछ और चल रहा था, अचानक रेट ऑफ इंटरेस्ट बदल गया तो फिर इंटरेस्ट बढ़ जाएगा। ठीक, वापस आता है, बढ़ जाएगा घट जाएगा जो भी। तो ये हुआ, तो तीन साल का इंटरेस्ट कितना होगा, थ्री हंड्रेड। अगर तीन साल का इंटरेस्ट थ्री हंड्रेड होगा तो आप कहेंगे अट्ठाईस सौ हो गया और थ्री हंड्रेड आपका एस आई है, अट्ठाईस सौ हो गया ट्वेंटी एट हंड्रेड, और एस आई कितना है थ्री हंड्रेड, तो इसका मतलब प्रिंसिपल कितना रहा होगा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। नहीं आई बात समझ में। तो कुल मिलाकर मैं ये कह सकता हूँ कि आपका जो इंटरेस्ट है वो आपका ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपए प्रिंसिपल आपका होगा, ये आपका आपको मतलब टाइम मिला, आपको इस तरह से आपको ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपए प्रिंसिपल का पार्ट माना। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम है नहीं। तो आपका एक काम तो हो गया, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड आ गया। तो अगर हम ऑप्शन में होते तो ये कट गया, ये कट गया, ये कट गया, नन ऑफ दिस तो नहीं कटा, ये आंसर हो सकता है। लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट को थोड़ा अगर निकालना चाहे तो रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालें। रेट ऑफ इंटरेस्ट के लिए टारगेट करते हैं, तो हमें पता है कि ईयरली रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना था हंड्रेड, ईयरली रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना था हंड्रेड, और प्रिंसिपल कितना था ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, और into hundred for the rate of interest multiply की ये से डिवाइड किया कितना है फोर परसेंट। तो आपको कुल मिलाकर पता चला कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो आपका फोर परसेंट है। तो इस तरह हमने देखा कि आपका सी नंबर आपका सही आंसर होगा। किसी को कोई दिक्कत नोट कर लीजिए।
हो गया, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, क्या किसी राशि में साधारण ब्याज उस राशि का twenty five by thirty six गुना है। अब उसी तरह से twenty five by thirty six गुना है, कौन? एस आई। तो अगर इसको नॉर्मली करें कि प्रिंसिपल को हम पी भी मान सकते हैं, लेकिन हम प्रिंसिपल को थर्टी सिक्स अज्यूम करते हैं। क्यों अज्यूम करते हैं? ताकि हम आराम से कर सकें इस तरह से। तो जो एस आई होगा आपका वो इसका twenty five by thirty six गुना है, तो twenty five by thirty six times तो आपका हो जाए कितना? ट्वेंटी। अगर हम एस आई बराबर P R T upon hundred के फॉर्मूले से जाएं सिंपली, तो एस आई कितना मिला? ट्वेंटी फाइव, और प्रिंसिपल कितना था? Thirty six. Rate of interest और टाइम उसने कहा समान है, तो यहाँ के लिए इस क्वेश्चन की सिचुएशन के लिए क्वेश्चन बोला रेट ऑफ इंटरेस्ट और टाइम दोनों समान है, तो दोनों को हम एक्स मान सकते हैं। तो आपने पाया एक्स और एक्स अपॉन हंड्रेड, ठीक। तो आप देखेंगे आगे कि x square equals to twenty five upon thirty six और इंटू, सही है, तो एक्स बराबर हो जाएगा फाइव बाई एक्स बराबर हो जाएगा फिफ्टी अपॉन, ठीक है, twenty five by three percent. Clear. तो एक तो इस क्वेश्चन को करने का ही सिंपल तरीका है भाई, प्रिंसिपल माना एस आई है, पी आर टी का फॉर्मूला लगाया, बात खत्म हो गई। जैसा क्वेश्चन करा तो वैसे हम सिंपली करते चले गए। इसके अलावा अगर आप थोड़ा ध्यान दें तो इस तरह के क्वेश्चन के लिए अगर हम इस सिस्टम को पकड़ें तो हमें यहाँ से एक बात समझ में आती कि जो एस आई है बराबर S I upon P, S I और प्रिंसिपल का रेशियो बराबर आर टी अपॉन हंड्रेड, तो हम उसको कह सकते हैं कि ये आपका आर कह लो चाहे टी कह लो, एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड कहा जा सकता है। मतलब उस कंडीशन में हम कह सकते हैं कि एक्स बराबर अंडर रूट के अंदर एस आई और प्रिंसिपल का रेशियो और इंटू हंड्रेड, अगर आप याद रख सके तो, नहीं याद रहे तो कोई बात नहीं। एस आई और प्रिंसिपल का रेशियो भाई वही एस आई बराबर P R T upon hundred, P नीचे आ गया और ये आर और टी बराबर तो एक्स एक्स हो गए, तो अंडर अंडर रूट है, मतलब एस आई और प्रिंसिपल का रेशियो और अपॉन हंड्रेड इंटू हंड्रेड और अंडर रूट। देखो यहाँ साधारण ब्याज उस प्रिंसिपल का twenty five by thirty six है, इसका मतलब अगर twenty five by thirty six है तो एस आई और प्रिंसिपल का ratio twenty five by thirty six है। याद रखना एस आई और अमाउंट कभी कभी होता है तो अमाउंट नहीं, S I principal, S I principal का रेशियो, ठीक। तो ये twenty five by thirty six है। अगर मैं कह दूं कि ए की आई बी की दुगनी है तो इसका ए और बी का रेशियो वन इज टू टू ही है, टू इज टू वन है। तो यहां पर जो एस आई है वो आपका प्रिंसिपल का twenty five by thirty six है, तो एस आई बराबर प्रिंसिपल का twenty five by thirty six, तो आप इसको नीचे ले आएंगे तो यही तो होगा रेशियो, नहीं है। तो यहां पर आप रखो अंडर रूट ले लो तुरंत तो आपके सामने पचास बटे छह आ जाएगा, मतलब twenty five by three percent automatically निकल आएगा। तो अगर ये स्टेप याद रख सकता है, जब एस आई और प्रिंसिपल, जब एस आई और टाइम दोनों के संख्यात्मक समान हो, तो उस स्थिति की बात हो रही, हमेशा के लिए नहीं, ठीक, नोट कर लीजिए।
परसेंट में तो वो हमेशा सेम ही रहता है।
मतलब हम्म
से कंपेयर करके मतलब जैसे एस आई दिया है पच्चीस प्रिंसिपल हमें पता है तो वहीं से डायरेक्ट इंटू हंड्रेड करके।
ठीक, हम्म टाइम टाइम नहीं पता ना, कई सालों क्या रहा होगा ना, इसलिए नहीं निकला। अगर ये एक साल का होता तो निकल आता, एक साल का कहाँ है, वन ईयर का होता तो निकल आता ना, तभी तो ना वन ईयर का interest upon principal into hundred. ये टाइम वन ईयर तो नहीं है, टाइम कुछ और है, रेट ऑफ इंटरेस्ट और टाइम, तो जो यहाँ टाइम है वो भी इतना ही है पच्चीस बटे तीन वर्ष, और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो भी पच्चीस बटे तीन, तो टाइम वन ईयर नहीं, इसलिए नहीं निकलेगा, ठीक है।
हो गया। क्वेश्चन नंबर 11, एक व्यक्ति 8400 रुपए को दो भागों में बांटकर पहले भाग को 11% पर भाग पर और दूसरे भाग को 15% पर कर्ज के रूप में देता है। दो वर्षों बाद कुल साधारण ब्याज थ्री टू, अ, टू टू थ्री टू रुपए प्राप्त होता है प्रत्येक भाग की राशि के। आपने टॉपिक पढ़ा था एलिगेशन। एलिगेशन पढ़ाते समय हमने आपको एक बात बताई थी कि पहले भाग पर इंटरेस्ट आर वन परसेंट, दूसरे भाग पर ओवरऑल इंटरेस्ट आर टू परसेंट और ओवरऑल इंटरेस्ट परसेंट का एलिगेशन कर दिया जाए तो प्रिंसिपल का अनुपात आ जाएगा। याद है? एलिगेशन में इसका डिफरेंस यहाँ आता है, इसका डिफरेंस आता है, ये एलिगेशन कंसेप्ट होता है। इसके अलावा ये भी बताया गया था कि आप प्रिंसिपल पर मिलने वाला S I, S I one, S I two, on the first rate, on the second rate and overall S I पर भी एलिगेशन लगा सकते हैं, तो भी आपको प्रिंसिपल 1 और प्रिंसिपल 2 का रेशियो निकल आएगा। ये डिपेंड करता है कि आपको किस पे लगाना है अपनी जरूरत के अकॉर्डिंग। ठीक, अभी क्वेश्चन पे आ रहे हैं तो आपको ये बात समझ आएगी। जैसे यहाँ उसने कहा रेट ऑफ इंटरेस्ट 11% है, दूसरे बार का रेट ऑफ इंटरेस्ट 15% है, दो वर्षों में कुल ब्याज। अब दो वर्षों का कुल ब्याज ही मैं हटा रहा हूँ, ठीक है, ये याद रिकॉल करने के लिए था, हटा हटा दूँ। अब हमने कहा कि भाई देखो ऐसा है कि दो वर्षों का कुल ब्याज बोला गया, अब अगर दो वर्षों का कुल ब्याज बोला गया तो हम दो वर्षों के अकॉर्डिंग हम रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालें कि भैया ग्यारह, बारह सौ बत्तीस, बाईस सौ बत्तीस रुपए दो साल, दो से डिवाइड ग्यारह सौ सोलह, ठीक, रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारा टारगेट है, तो आपका हो जाए ग्यारह सौ सोलह अपॉन प्रिंसिपल 8400 इंटू 100।
ninety three seven percent. कभी कभी हम इसको करते समय अप्रोक्सीमेशन का ट्राई करने लगते हैं, वो कभी मत करिए। अगर फ्रैक्शनल आए तो फ्रैक्शनल एज इट इज, जो द फिक्स डेटा है वही जाएगा, अप्रोक्सीमेट नहीं करना। पता सेवन से डिवाइड कर दिया, डेसिमल में आया थर्टीन पॉइंट समथिंग, थर्टीन रख दिया, हो गया, गलत हो जाएगा। तो अप्रोक्सीमेट रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं रखेंगे, रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाली रखिए आराम से, अप्रोक्सीमेटली मत रखिए। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट जब आपने निकाल लिया तो आपने कहा देखो पहले भाग का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट था वो कितना था, eleven percent. Now now by alligation concept, by alligation, ठीक है, तो इलेवन परसेंट दूसरे भाग का इंटरेस्ट रेट फिफ्टीन परसेंट और overall rate of interest ninety three by seven percent. पहले भाग का रेट ऑफ इंटरेस्ट इलेवन परसेंट, दूसरे भाग का फिफ्टीन परसेंट, तीसरा एलिवेशन एलिगेशन का प्रयोग, इसका इसका डिफरेंस यहाँ, इसका इसका डिफरेंस यहाँ, सॉल्व किया थ्री टू फोर, मतलब प्रिंसिपल थ्री टू फोर में है, प्रिंसिपल किसमें थ्री टू फोर में, प्रिंसिपल थ्री टू फोर में बांटे गए, इसका मतलब जो टोटल प्रिंसिपल है वो सेवन यूनिट है और सेवन बराबर कितना है एट्टी फोर हंड्रेड, वन बराबर ट्वेल्व हंड्रेड, तो थ्री बराबर थर्टी सिक्स हंड्रेड और फोर बराबर फोर्टी एट हंड्रेड रुपये। तो इस प्रकार आप सिंपली पाएंगे कि thirty six hundred and forty eight hundred rupee these are the principal, ये आपके प्रिंसिपल्स हैं। समझ में आया? ये इस पे एलिगेशन लगाने का पहला तरीका था, ठीक। अब एलिगेशन लगाने का दूसरा तरीका भी था, आप दोनों में से कोई एक तरीका अवेल करेंगे, जरूर यूज करेंगे, और वो इसके अकॉर्डिंग यूज होगा कि कौन सा ठीक है, इंटरेस्ट पे लगाना है या इंटरेस्ट रेट पर लगाना है। और कैसे, मैं कहूंगा एट्टी फोर हंड्रेड रुपए टोटल को अगर आपने इलेवन परसेंट पर दिया होता कितना, नाइन ट्वेंटी नहीं ग्यारह सौ चौवालीस से चार, ठीक है, फोर बचा अट्ठासी और नाइन ट्वेंटी फोर, ठीक। उसी तरह अगर आपने एट्टी फोर हंड्रेड रुपए को पंद्रह प्रतिशत पर दिया होता, बारह वन टू सिक्स जीरो, ठीक। लेकिन आपको इंटरेस्ट मिला कितना, गलती से ना रख देना, ये दो साल का, या तो आप इसको भी दो दो साल करो, आप तो इसको एक साल करो, एक ही साल तो लगा रहे हो भाई। अगर आप इसका इलेवन परसेंट ले रहे हो तो वन ईयर तो है, तो टू ईयर हो तो बाईस परसेंट ना हो जाता, एक साल ले रहे हो तो इसको भी एक साल का कर लो, ग्यारह सौ सोलह, एक साल, one year one year one year, alligation का प्रयोग। यहाँ ये कठिन लगेगा क्योंकि वो जल्दी हो रहा था, वो डिपेंड करता क्वेश्चन टू क्वेश्चन। तो ये आपके सामने आ जाएगा थ्री टू, इसका इसका डिफरेंस यहाँ, इसका इसका डिफरेंस यहाँ, जब सॉल्व करोगे तो थ्री टू फोर ही आएगा। फिर उसके बाद का पार्ट सेम है कि सेवन बराबर एट्टी फोर हंड्रेड रुपए, सेवन बराबर एट्टी फोर हंड्रेड रुपीज। तो अब आप इस ये निकालोगे तो आएगा थर्टी सिक्स हंड्रेड रुपये और ये निकालोगे तो आएगा फोर्टी एट हंड्रेड रुपये। मेरी बात आप समझ पा रहे हैं? तो इस तरह हम दोनों प्रिंसिपल अलग अलग निकाल सकते होंगे। किसी को कोई दिक्कत, कोई समस्या? तो ये एलिगेशन का कंसेप्ट है। अब तुरंत बात में आती है कि एलिगेशन ना लगाना हो तो क्या करेंगे, तो इक्वेशन बनाएंगे। आप ये नोट करें, मैं इक्वेशन लिख दूंगा। कोई डाउट इसमें? हो गया? अरे बोलो भाई। अब मैं ये कह रहा था इसमें आपको इक्वेशन भी बना सकते हैं। क्या आपको लगता है कि भाई हम यहाँ पर एलिगेशन का मान लो प्रयोग नहीं करना है तो इक्वेशन से कैसे करें, बता देते हैं। बाकी अगर इस तरह का सेम क्वेश्चन आता है तो एलिगेशन से ही करना होगा, ठीक है। चलो बड़ी सिंपली जो है मैं कह दूं उसने दोनों भाग पूछे तो पहले पार्ट को हम फर्स्ट प्रिंसिपल को हम जो हमारा पी फर्स्ट है उसको हम एक्स मान लें, तो सिंपली हम ये कह पाएंगे जो प्रिंसिपल सेकंड होगा वो ऑटोमेटिकली 8400 माइनस एक्स हो जाएगा। ठीक है, तो पहला प्रिंसिपल हमने एक्स एज्यूम कर लिया और सेकंड प्रिंसिपल ऑटोमेटिकली 8400 माइनस एक्स हो गया। अगर इस बात से हम सिंपली एग्री थे तो यहाँ पर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपके पास है वो आपका है कितना, 11%। 11% अगर दो साल के लिए लेना है तो दो यहाँ ले लो अपॉन हंड्रेड, ये इसका इंटरेस्ट हो गया, प्लस 15%, 15% rate of interest two year upon hundred, ठीक, और टोटल इंटरेस्ट मिला बाईस सौ बत्तीस रुपए। जब सॉल्व करोगे तो एक्स का मान ऑटोमेटिकली पहला वाला तो थर्टी सिक्स हंड्रेड निकल आएगा। जब एक्स का मान थर्टी सिक्स हंड्रेड निकल आएगा तो दूसरा वाला हम अपने आप निकाल लेंगे कि eighty four hundred minus thirty six, तो जो सेकंड वाला हो जाएगा वो eighty four hundred minus thirty six hundred, that is forty eight hundred. लेकिन नेचुरली ये बात आपको समझ में आ रही होगी कि इसमें टाइम तो ज़्यादा लगेगा इन कंपेरिजन। आई बात समझ में? कंफर्म है, कोई दिक्कत समस्या? लेकिन ऐसे नहीं करना, बस वो हमने आपको समझने के लिए बताया। ठीक है, हो गया। अगला क्वेश्चन, कह किसी राशि को तीन वर्षों के लिए किसी निश्चित दर के से ऋण के रूप में दिया जाता है। कह किसी राशि को तीन वर्षों के लिए निश्चित ऋण के रूप में दिया जाता है, ये साढ़ ब्याज का वार्षिक दर चार प्रतिशत कम होता तो सात सौ बीस रुपये कम ब्याज प्राप्त होते, वह राशि बताओ। बड़ा सरल बात। आज अगर प्रिंसिपल कुछ भी है तो हमने कहा हंड्रेड मान लेते हैं, है कि नहीं? रेट ऑफ इंटरेस्ट भी कुछ भी है तो हमने कहा आर परसेंट मान लेते हैं, तो दूसरा वाला हो जाएगा आर प्लस फोर परसेंट। अगर पहले वाले रेट ऑफ इंटरेस्ट को कम आर माइनस फोर परसेंट, तो टाइम है वो थ्री ईयर है। तो ये बात समझ में आती है कि पहले अगर आप किसी प्रिंसिपल को, किसी पैसे को आप आर परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर इन्वेस्ट कर रहे थे, बाद में उस पैसे को आपने बाद में उस पैसे को आपने फोर परसेंट कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर इन्वेस्ट कर दिया। तो हम आगे कंटिन्यू करें तो यहां से हमको ये समझ में आता है कि यहाँ जो आपको डिफरेंस मिलेगा वो ऑटोमेटिकली फोर का होगा एवरी ईयर, और अगर समय थ्री ईयर का है तो आपका ट्वेल्व कम ब्याज मिलेगा। अगर प्रिंसिपल को आपने हंड्रेड माना है, अगर प्रिंसिपल को आपने कितना माना है, हंड्रेड माना है, तो हंड्रेड प्रिंसिपल मानने पर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो पहले अगर आर परसेंट है और बाद में वही रेट ऑफ इंटरेस्ट वहीं पर rate of interest R minus four percent है, तो पहले जो भी इंटरेस्ट मिल रहा है, बाद में मिलने वाला इंटरेस्ट पहले मिलने वाले इंटरेस्ट की तुलना में बारह कम होगा, क्योंकि आपने फोर परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट कर, कम कर दिया है। अगर आपने इंटरेस्ट रेट फोर परसेंट कम कर दिया तो फोर परसेंट के अकॉर्डिंग अगर आपने प्रिंसिपल हंड्रेड ले रखा है तो हंड्रेड का फोर परसेंट फोर होता है और तीन साल बारह हो गए। ठीक है, ये बात आप आगे चल के आप डायरेक्ट भी कर सकते होंगे। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये आपको सेवन हंड्रेड ट्वेंटी रुपए दे रखा है। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये आपको कितना दे रखा है, सेवन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज। यहाँ तक बात क्लियर है, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं? अगर यहाँ तक कोई बात दिक्कत नहीं तो आप यहाँ हंड्रेड पूछा गया आपसे, तो हंड्रेड की अगर बात करें तो सिंपली हम ये कह सकते हैं कि सो हंड्रेड पूछा गया है, ट्वेल्व बताया गया है, into seven twenty, six thousand rupees हो गया। कोई समस्या? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, two one one four zero रुपए को दो भागों में बांटकर पहले भाग को आठ प्रतिशत तीन वर्ष के लिए, दूसरे भाग को नौ प्रतिशत दो वर्ष के लिए, तो इस बार समय अलग अलग दिया है। तो दोनों स्थिति में सारण ब्याज समान है। इस बार क्या है, ठीक, in the both cases principal are different, क्योंकि आपने अपने तरीके से बांटा होगा, पता तो है नहीं कैसे कैसे बांटा। Rate of interest are also different, rate of interest भी डिफरेंट, टाइम भी डिफरेंट है, लेकिन ऐसा इक्वल है। तो जब ऐसा होता है तो हमने आपको बताया था कि P1 और P2 का अनुपात निकाला जाता है, P1 is to P two बराबर one upon R one T one ratio one upon तो ऐसी कंडीशन को ध्यान में रखते हुए वन अपॉन आर वन का मान कितना आठ, टाइम कितना थ्री, हंड्रेड जो होगा वो तो एलिमिनेट हो ही जाएगा। Ratio one upon nine into two, ठीक है, टू फोर जा एट, थ्री थ्री जा नाइन, सॉल्व कर थ्री इधर फोर उधर, तो आपका रेशियो आएगा। अ, अगले स्टेप में लिख सकते हैं कि P one is to P two that's equal to three is to four. आ गया प्रिंसिपल का अनुपात। अब जब आपके पास प्रिंसिपल का अनुपात ही रेशियो ही निकल आया तो आप 21,140 को बांटना तो कोई बहुत बड़ा टफ टास्क बचा ही नहीं। क्या आप सिंपली कर सकते हो कि भाई ऐसा है कि यहाँ पर टोटल सेवन और seven equals to two one one four zero rupees, और आपसे कहा गया what is the individual part, तो ये वाला पूछा गया और ये वाला भी पूछा गया, नहीं निकाल पाएँगे। हो गया, किसी को कोई दिक्कत? क्वेश्चन नंबर 14, आपसे करा अठारह, अठारह हजार छह सौ रुपए, एटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपए को तीन भागों में बांटा गया। पहले भाग पर 10% ब्याज दर, प्रत्येक भाग पर रेट ऑफ इंटरेस्ट 10%, समय जो है वो आपका 2, 4 एंड 5 ईयर है। प्रत्येक स्थिति में मिश्रधन समान है, क्या इक्वल है? अमाउंट आर इक्वल, याद करिए P one to P two की कंडीशन बताई थी, one upon hundred plus R one T one ratio one upon hundred plus R two two two, याद है पिछली क्लास? तो उस कंडीशन में बताई थी कि अगर अमाउंट इक्वल होने की बात कहेगा तो हम कह सकते हैं P one is to P two is to P three that's equal to one upon hundred plus R one T one ratio one upon hundred plus R two T two, है कि नहीं? अगर ऐसा कह सकता हूँ, इसी तरह तीसरा है तो one upon ratio hundred plus R three T three. अगर इस बात को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ा जाए तो मैं कह सकता हूं कि P one is to P two is to P three बराबर one upon hundred plus R का मान कितना है ten into two ratio one upon hundred plus R का मान कितना है फोर, टेन, टाइम कितना है four, ratio one upon R का मान कितना है टेन और rate of interest time five. मतलब हम सिंपली सॉल्व करें तो हमारे सामने आएगा P one is to P two is to P three that's equal to one upon one twenty ratio one upon one hundred forty ratio one upon one fifty, zero zero cancel, इन सबका एलसीएम लेके मल्टीप्लाई, कितना आया ninety five is to thirty five is to is to twenty eight. जब आपने इन तीनों का एलसीएम लेके मल्टीप्लाई किया तो सिंपल फ्रैक्शन बने, मतलब सिंपल रेशियो बना, और उसके बाद जब रेशियो बन के तैयार हुआ तो आपसे टारगेट ये हुआ कि प्रत्येक भाग की राशि ज्ञात करो। तो ऐसी कंडीशन में सिंपली हमारे पास जो टोटल पैसे, टोटल मनी है वो आपका अठारह हज़ार छः सौ है, उस अठारह हज़ार छः सौ को बांट सकते हैं प्रत्येक भाग की राशि के लिए। टोटल आपका ये हो गया ninety, that's equal to eighteen hundred, eighteen thousand six hundred, ठीक है। तो एक बराबर दो सौ, फिर आपको जो चाहिए, ठीक है, हो गया।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, एक व्यक्ति प्रत्येक वर्ष की शुरुआत में तो तीन लगातार वर्षों तक किसी निश्चित राशि को BANK में जमा करता है। एक व्यक्ति जो है प्रत्येक वर्ष की शुरुआत में तथा तीन लगातार वर्षों तक किसी निश्चित राशि को BANK में जमा करता है और तीन वर्षों की समाप्ति पर बारह प्रतिशत वार्षिक साढ़े ब्याज की दर से उसके खाते में twenty three thousand eight hundred eight रुपये हो जाते हैं। तो उसे कितनी राशि प्रत्येक वर्ष BANK में जमा की है, कितनी राशि प्रत्येक वर्ष BANK में जमा की, क्वेश्चन बड़ी सिंपल सी बात है। यहाँ पर भी हम उसी तरह से क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हैं कि मानते हैं यहाँ पर कि ईच ईयर जो है वो आपका हंड्रेड, फिर हंड्रेड और फिर हंड्रेड, ऐसा मान लेते हैं, ठीक है। और ये प्रत्येक वर्ष की शुरुआत में जमा करता है, तो ये आपकी स्टार्टिंग है और ये पहला साल गुजरा, फिर दूसरे वर्ष की शुरुआत, फिर तीसरे वर्ष की शुरुआत और ये एंड है। यहाँ पर अगर कुल मिलाकर हम देखें तो हमें पता चलेगा कि इस वाले हंड्रेड पर जो हमें इंटरेस्ट मिलने वाला है वो हमें कितने दिन मिलने वाला, तीन साल, है ना। अब ऐसा भी कर सकते हैं कि सौ पे मिला फिर दो सौ हो गया, ऐसा भी कर सकते हैं, एक ही बात। तो सौ पे मिला एक साल, फिर दो सौ हो गया उस पर एक साल, फिर तीन सौ हो गया उस पर एक साल, या फिर ऐसे कर लें इस वाले पर दो साल और इस वाले पर एक साल, बात एक ही। तो इस पर अगर twelve percent rate of interest से थ्री इयर्स इंटरेस्ट मिलेगा तो that interest will be thirty six. इस पर मिलेगा twelve percent rate of interest से टू ईयर, तो इंटरेस्ट विल बी ट्वेंटी फोर। और इस पर जो इंटरेस्ट मिलेगा वो आपका ट्वेल्व परसेंट से मिलेगा वन ईयर, तो जो इंटरेस्ट होगा वो आपका कितना होगा, ट्वेल्व, है कि नहीं। तो टोटल अगर देखा जाए तो सेवेंटी टू क्या हो गया, एस आई। क्वेश्चन अमाउंट की बात कर रहा है, क्वेश्चन किसकी बात कर रहा है, अमाउंट की। तो इतने रुपए उसके खाते में जमा हो गया, तो ये तो अमाउंट है, जमा हो गया। अगर कहता है इंटरेस्ट मिला तो इंटरेस्ट की बात हो रही थी, तो कह रहा है जमा हो गया, मतलब वो अमाउंट की बात कर रहा है। अगर वो अमाउंट की बात कर रहा है इसका मतलब हम अमाउंट पे टारगेट करेंगे, सौ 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 तीन सौ और ये बात तो थ्री सेवेंटी टू, ये थ्री सेवेंटी टू रुपये जो आपको अमाउंट के रूप में मिला, ये आपको क्वेश्चन है तेईस हजार आठ सौ आठ रुपये दे रखा है। ये आपका twenty three thousand eight hundred eight रुपये उसने सिंपली क्या कर रखा है, दे रखा है। अगर तेईस हजार आठ सौ आठ रुपये उसने दे रखा है तो ऐसी कंडीशन कहा गया कितनी राशि प्रत्येक वर्ष BANK में जमा करेगा, तो प्रत्येक वर्ष कितनी जमा करेगा, ये क्वेश्चन बन गया हंड्रेड। तो सो हम सिंपली कह सकते हैं कि हंड्रेड पूछा गया है, थ्री सेवेंटी टू बताया गया है, into twenty three thousand eight hundred, solve for the answer sixty ठीक, अब अगली बार जैसे इस क्वेश्चन आया तो आप बहुत तेज कर सकते हैं। तो जरूरी थोड़ा ऐसा पूरा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करके दिखाओ, सौ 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 तीन सौ बारह चौबीस छत्तीस छत्तीस बहत्तर खत्म हो गए। तो हम चीजें तब तेज कर पाएंगे जब उस चीजों को हम पहले प्रॉपरली देखेंगे। ठीक है, हो गया। बाकी सीट आपके पास ऑलरेडी है, अब आप थोड़ा सा अटेम्प्ट करेंगे। अगली क्लास में क्वेश्चन जरूर, अभी जब आज पंद्रह हुए हैं, अगली क्लास में करने के लिए ज़्यादा है और थोड़ा और आगे ज़्यादा है, बट, uh, स्पीड धीरे धीरे बढ़ जाएगी क्योंकि अब उतनी चीज़ें आपको पहले समझ में आती है। ठीक है, तो अगली क्लास में यहीं से कंटिन्यू करेंगे, बस अच्छे से रिवाइज करिएगा। ओके।